सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा है ईश्वर की असीम अनुकंपा से आप सभी अपने घरों में स्वस्थ व सुरक्षित होंगे। बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण के पाठ चौंतीस अनुच्छेद लेखन का अध्ययन करेंगे। ये पाठ कक्षा सात के छात्रों के लिए है। बच्चों, अनुच्छेद लेखन क्या है? आपस में संबंध रखने वाले वाक्य समूह का नाम अनुच्छेद है। अनुच्छेद एक सुगठित वाक्य समूह होता है, जिसमें विषय का विस्तार एक बिंदु तक सीमित रहता है। अनुच्छेद अपने आप में पूर्ण होता है, इसमें विषय से बाहर की कोई बात नहीं आने पाती। सुगठित प्रभावपूर्ण अनुच्छेद लिखना एक कला है। बच्चों, अनुच्छेद क्या है? अनुच्छेद जो होता है वो एक वाक्यों का समूह होता है, या आप इसे कह सकते हैं कि निबंध का लघु रूप अनुच्छेद कहलाता है। जिस प्रकार से निबंध को विस्तृत रूप में बढ़ाकर उसमें भूमिका, निष्कर्ष आदि को लिखकर उसे विस्तार पूर्वक में लिखा जाता है, परंतु अनुच्छेद जो होता है वो निबंध का लघु रूप या छोटा रूप होता है। अनुच्छेद अपने में पूर्ण होता है, इसमें विषय से बाहर की कोई भी बातें नहीं होती। अनुच्छेद जो है सीमित शब्दों में लिखा जाता है। बच्चों, अनुच्छेद में एक केंद्रीय भाव या विचार का क्रमिक विस्तार विस्तार होता है, अर्थात जो भी आपको टॉपिक या कोई भी शीर्षक दिया जाता है उसी पे आपको अपना सं, आपको संक्षिप्त शब्दों में उस शीर्षक के ऊपर अनुच्छेद को लिखना होता है। तो बच्चों, अब हम समझते हैं कि अनुच्छेद लिखते समय किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। बच्चों, अनुच्छेद का आरंभ सीधा विषय से संबंधित होना चाहिए, अर्थात जो भी आपको विषय या शीर्षक या टॉपिक दिया गया है उसका आरंभ जो है, जब भी आप अनुच्छेद लिखेंगे तो वो सीधा आप अपने शीर्षक या विषय से संबंधित ही आ, उसका अनुच्छेद लिखना प्रारंभ करेंगे। दूसरा, अनुच्छेद के वाक्य छोटे और आपस में विषय अनुसार जुड़े होने चाहिए। बच्चों, अनुच्छेद लिखते समय आपको इस बात का बहुत ध्यान रखना होता है कि इसके जो वाक्य या सेंटेंसेस जो होते हैं वो बहुत ही छोटे हो और इस प्रकार से बनाए जाएं कि वो आपस में जो आपको विषय दिया गया है या शीर्षक दिया गया है वो उससे संबंधित और जुड़ा होना चाहिए। तीसरा पॉइंट है, अनुच्छेद की भाषा सरल, स्पष्ट और रोचक होनी चाहिए। बच्चों, जब आप अनुच्छेद लिखते हैं तो उसको सरल भाषा में स्पष्ट रूप से लिखना चाहिए और लिखते समय ऐसा लिखें कि जो जब अनुच्छेद को पढ़ा जाए तो वो पढ़ने में रोचक या इंटरेस्टिंग लगे, जिसको पढ़ने वाले की इच्छा को जो जागृत कर सके। चौथा पॉइंट है, अनुच्छेद अधिक बड़े नहीं होने चाहिए। सामान्यतः 80 से सौ शब्दों में अनुच्छेद लिखा जाता है। बच्चों, अनुच्छेद का एक मुख्य बिंदु ये होता है कि ये बहुत अधिक शब्दों के विस्तार में नहीं लिखे जाते। अनुच्छेद का अर्थ ही अपने में, अनुच्छेद शब्द ही अपने में प्रकट कर रहा है कि संक्षिप्त या छोटे रूप में लिखना। अनुच्छेद जो है बहुत अधिक बड़े नहीं होने चाहिए। इनको सामान्यतः 80 से सौ शब्दों में ही लिख के समाप्त कर देना चाहिए। बच्चों, आपकी पाठ्य पुस्तिका में अनुच्छेद लेखन के कुछ उदाहरण दिए गए हैं, जिसमें से पहले अनुच्छेद लेखन को मैं आपको पढ़ के समझाने का प्रयास करती हूँ। पहला आपका जो अनुच्छेद लेखन है वो जल ही जीवन है। जो यहाँ पे अनुच्छेद का पहला शीर्षक जो दिया गया है, जो शीर्षक जो विषय है, टॉपिक है, जल ही जीवन है। जल जीवन का आधार है। मनुष्य बिना भोजन के कुछ दिन बिता, बिना जल के कुछ घंटे और बिना वायु के कुछ मिनट तक जीवित नहीं रह सकता है। मनुष्य के जीवन में जल का विशेष महत्व है। हमारे शरीर का लगभग दो तिहाई भाग जल का ही होता है। जल के अनेक उपयोग हैं। हमारे शरीर के साथ साथ इसकी घरेलू कामों, उद्योगों और कृषि कार्यों में विशेष भूमिका होती है। जल अपने आप में एक पोषक पदार्थ है, साथ ही यह अनेक पोषक तत्वों का वाहक भी है। नदियाँ, झरने, वर्षा जल के प्राकृतिक स्रोत हैं। जल प्रदूषित ना हो, इसके लिए हम सभी को सचेत और जागरूक रहना चाहिए। प्रदूषित जल में अनेक प्रकार के जीवाणु होते हैं, जो प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से अनेक शारीरिक रोगों के कारण बनते हैं। जल को प्रदूषित होने से बचाने के साथ साथ जल का कभी अपव्यय नहीं करना चाहिए। जल की एक एक बूंद कीमती है। जल की उपयोगिता को ध्यान में रखते हुए जल को स्वच्छ रखना और उसके दुरुपयोग को रोकना हम सभी का नैतिक कर्तव्य है।
बच्चों, जिस प्रकार इस अनुच्छेद में ये बताया गया है, इस अनुच्छेद को लिखने के लिए एक शीर्षक दिया है कि जल ही जीवन है। अब जब ये अनुच्छेद मैंने आपके सामने पढ़ा तो आपने इसको समझने का प्रयास किया होगा कि बच्चों, इसमें जल के महत्व के विषय में बताया है कि मनुष्य जो है बिना भोजन के तो कुछ दिन जीवित रह सकता है, परंतु बिना जल के और बिना वायु के वो जीवित नहीं रह सकता है। साथ साथ इस अनुच्छेद में मानव के जीवन में जल के महत्व को भी बताया है और ये भी बताया गया है कि हमारा शरीर लगभग दो तिहाई भाग जल का ही बना है। इसके साथ साथ जल में कुछ पोषक तत्व होते हैं और इस, इन जल का क्या क्या उपयोग है घरेलू कामों में, उद्योगों में, कृषि के क्षेत्रों में। इसके साथ इस छोटे से अनुच्छेद में जल की, के प्राकृतिक स्रोतों के विषय में भी बताया गया है और जागृति हेतु, जागरूकता के हेतु कि जल के प्रदूषण को भी नहीं बढ़ने देना चाहिए। ये प्रदूषण, प्रदूषित जल जो है हमारे शरीर के लिए कितना हानिकारक होता है और पर्यावरण के लिए कितना हानिकारक होता है, वो भी इस छोटे से अनुच्छेद में मुख्य मुख्य बिंदु के रूप में प्र, प्रस्तुत किया गया है। बच्चों, इसमें जल को प्रदूषित से होने के साथ साथ इसमें किस प्रकार से जल को बचाव करना है, जल को वेस्ट होने से अर्थात बर्बाद होने से बचाने के लिए भी बताया गया है। जल की उपयोगिता को ध्यान में रखते हुए जल की स्वच्छता और दुरुपयोग को रोकने के विषय में भी बताया गया है। तो आशा करती हूँ बच्चों, अनुच्छेद लेखन आपको समझ में आ गया होगा कि जो भी अनुच्छेद आप लिखते हैं वो आपके शीर्षक से मिलता जुलता होना चाहिए। अनुच्छेद जो है वो छोटा और संक्षिप्त होना चाहिए और इसके शब्द जो हैं वो स्पष्ट और सरल होने चाहिए। तो आइए बच्चों, इसको जल्दी से सारांश के रूप में समझ लेते हैं। अनुच्छेद एक सुव्यवस्थित वाक्य समूह होता है। अनुच्छेद में एक केंद्रीय भाव या विचार का क्रमिक विस्तार होता है, यानी एक मेन पॉइंट या टॉपिक होता है, उसी को हम थोड़ा सा विस्तृत करके लिखते हैं। इसका आकार सीमित होता है। अनुच्छेद निबंध का संक्षिप्त रूप या लघु रूप होता है। ये अपने में पूर्ण होता है, अर्थात अनुच्छेद जो है कम शब्दों में सारी बातों को प्रकट करने में सहायक होता है। अनुच्छेद की भाषा सरल व स्पष्ट होनी चाहिए। अनुच्छेद का आरंभ सीधा विषय से संबंधित होना चाहिए, अर्थात जो भी अनुच्छेद आपको लिखना है उसकी विषय वस्तु से संबंधित उस विषय को लेकर ही आपको अनुच्छेद को आगे बढ़ाते चलना है। अनुच्छेद ज्यादा बड़े नहीं होने चाहिए। सामान्यतः 80 से 100 शब्दों में ही अनुच्छेद का समापन होना चाहिए। तो आशा करती हूँ बच्चों, ये पाठ आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी पाठ से संबंधित कुछ कार्य मैं आपको दे रही हूँ, जिसे आपको अपनी कक्षा कार्य की कॉपी में करना है। धन्यवाद।